जय हिंद दोस्तों, welcome T9schools. दोस्तों आज बात करेंगे एक ऐसी कंपनी के शेयर्स के बारे में जिसका नाम शायद ही आपने सुना हो। दोस्तों हम बात कर रहे हैं Patel Engineering की। साथ ही दोस्तों यहाँ पर हम बात करेंगे कि किसने 13 करोड़ शेयर्स Patel Engineering के होल्ड करके रखे हुए हैं और उसका क्या बड़ा रीजन है, क्या प्रॉफिट का शेयर हो सकता है Patel Engineering आने वाले समय में, क्या आपको ये मल्टी बैगर प्रॉफिट दे सकता है या फिर यहाँ से आपको एक लॉस भी देखने को मिल सकता है। इस सभी के बारे में यहाँ पर हम बात करेंगे। सबसे पहले दोस्तों Patel Engineering के बारे में बात कर लेते हैं कि आखिर है क्या। देखिए Patel Engineering की जो स्थापना हुई थी वो 1949 में हुई थी। ये one of the major infrastructure and construction services company है इंडिया में। तो दोस्तों आपको पता ही है कि इस समय पर इंफ्रास्ट्रक्चर पर तो जो, अ, गवर्नमेंट है हमारी वो बहुत ज़्यादा जोर दे रही है। साथ ही दोस्तों कंस्ट्रक्शन दुनिया भर में लगातार चल रहे हैं, इंडिया में खासतौर से। We have a breadth of the experience accomplishing all sector of the infrastructure industry from dam, tunnel, micro tunnel, hydroelectric project, irrigation project, highways, road, bridges, railway, refineries to real estate and township. इन सभी सेक्टर्स में ये कंपनी डील करती है। और दोस्तों यहाँ पर अगर देखा जाए तो इन्होंने अभी तक 8000 मेगावाट से भी ज़्यादा पावर जनरेट करी है, 180 किलोमीटर से भी ज़्यादा इन्होंने टनल्स बनाए हैं, 5.5 लाख एकड़ से भी ज़्यादा लैंड का इरिगेशन ये कर चुके हैं और इसके अलावा बहुत सारी अलग-अलग चीज़ों में ये इन्वॉल्व है। सबसे बड़ी बात यह है कि इस कंपनी के मार्केट इसेंशियल के बारे में अगर बात करें तो पचपन सौ तिरानवे करोड़ यानी पाँच हज़ार पाँच सौ तिरानवे करोड़ के आसपास का इसका मार्केट कैप है आज की डेट में। पचपन बिलियन डॉलर के आस, पचपन, अ, बिलियन रुपीस के आसपास यहाँ पर आप इसे कह सकते हैं। नंबर ऑफ शेयर 77 करोड़ शेयर्स हैं इसके पास। पी रेशो इसका 20.05 है। डेप्ट है कंपनी पर 1542 करोड़ रुपए के आसपास का। कैश पड़ा हुआ है कंपनी के पास 170 करोड़ का। सेल्स ग्रोथ 15.04% की कंपनी ने इस साल दी है। प्रमोटर होल्डिंग जो है वो 39.41% है। आरओई रेशो 5.97% और रोस जो है इसका 13.68% है। अब दोस्तों यहाँ पर ये, अ, जो पूरी की पूरी डिटेल्स हैं बहुत ज़्यादा हमारे लिए देखने वाली हैं, इसके बारे में अभी मैं यहाँ पर बात करूं। वहीं पर अगर शेयर होल्डिंग पैटर्न के बारे में बात करें तो 52.16% ये शेयर्स पब्लिक ने होल्ड किया हुआ है, प्रमोटर्स ने 39.41% होल्ड किया हुआ है, डीआईआई ने फाइव, अ, 2.59%, फॉरेन इंस्टीट्यूशंस ने 2.83%। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं डीआईआई एंड एफआईआई जो है वो बहुत कम होल्ड करके बैठे हुए हैं, पब्लिक अच्छा खासा होल्ड करके बैठी हुई है, प्रमोटर्स 39.41% के आसपास होल्ड करके बैठे हुए हैं। वहीं पर दोस्तों अगर प्रोस के बारे में बात करें, क्या अच्छी चीजें इस कंपनी में, तो इसने गुड प्रॉफिट ग्रोथ दिया है पिछले 3 साल का 61.6116% के आसपास। अब दोस्तों यहाँ पर आप बोलेंगे कि इसका जो प्रॉफिट ग्रोथ रहा है 61.16% स्मॉल कैप कंपनी है, कुछ खास तो रहा नहीं है। तो दोस्तों इसका पीजी रेशो 0.27 और गुड कैश फ्लो मैनेजमेंट है कंपनी का। सीएफओ एंड पैट रेशो जो है वो 9.96 है। अब दोस्तों यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट बात है कि ये कंपनी जो थी एक अच्छी कंपनी थी, बहुत ही तेजी से इसके शेयर्स जो हैं वो ग्रो कर रहे थे, लेकिन दोस्तों वो बात थी 2008 की।
2008 में इस कंपनी के शेयर जो हैं वो सिक्स हंड्रेड रुपीज़ को भी क्रॉस कर गए थे, एक टाइम ऐसा था। उसके बाद 2008 में जब मंदी आई तो इसके शेयर्स काफ़ी नीचे गिरे, उसके बाद फिर से ऊपर उठने के बाद काफ़ी नीचे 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 होते चले गए। और दोस्तों 2021 के आसपास का समय था जब इसके शेयर्स का प्राइस तेरह चौदह रुपए के आसपास था। लेकिन उसके बाद से जैसे जैसे इंफ्रास्ट्रक्चर एंड इन सारी की सारी चीज़ों पर गवर्नमेंट ने जोर किया तो दोस्तों कंपनी का पोर्टफोलियो जो है क्योंकि इंफ्रास्ट्रक्चर से रिलेटेड है तो पिछले तीन सालों में कंपनी ने थोड़ी सी ग्रोथ दिखाई है और 61.16% की ग्रोथ दी है। हर साल यहाँ पर कंपनी ग्रोथ दिखा रही है। अब दोस्तों यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि ये कंपनी एक ऐसे सेक्टर से जुड़ी हुई है जो इंडिया में बहुत ही तेजी के साथ ग्रो करता हुआ सेक्टर है। दूसरी बात यह है कि स्मॉल कैप शेयर्स होने के बावजूद ऐसा नहीं है कि ये बिल्कुल एक ROCKET हो गया हो शेयर। जितने शेयर्स आप सोच लीजिएगा कि एस जे वी एन चाहे वो दूसरा भी शेयर क्यों ना हो, जितने शेयर्स अचानक से बहुत ऊपर इस समय पर बढ़े हुए हैं वो सारे बहुत ज़्यादा रिस्की हैं। लेकिन वहीं पर Patel Engineering को कहीं ना कहीं मैं इसलिए कंसिडर यहाँ पर कर रहा हूँ, या आप भी कंसिडर कर सकते हैं, क्योंकि इस शेयर का जो प्राइस है अभी वो बहुत ज़्यादा नहीं है, अभी जस्ट बढ़ना शुरू हुआ है। और जिस तरह का ये स्मॉल शेयर्स है, जिस तरह से तेरह करोड़ शेयर्स इसके आ, कुछ बड़े जो हमारे मार्केट लीडर्स हैं उन्होंने भी यहाँ पर खरीद रखे हैं, तो आने वाले समय में शेयर्स में ग्रोथ मिल सकती है। लेकिन दोस्तों एक बात का ध्यान रखें, किसी भी शेयर में इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल कंसल्टेंट से एडवाइस करना ना भूलें। ये कोई भी एडवाइजेबल वीडियो नहीं है, जस्ट एजुकेशन पर्पज से, इन्फॉर्मेशन पर्पज से बनाई गई वीडियो है। और दोस्तों घर से काम करके डेली बेसिस का बीस से तीस मिनट काम करके अगर आप लाखों रुपए डेली की अर्निंग करना चाहते हैं तो इस वीडियो डिस्क्रिप्शन जो सबसे पहला लिंक है उस पर क्लिक करके Signup करें और KYC कंप्लीट करें। Thank you.